दोस्तों नमस्कार, आपका स्वागत है the science hub में। आप लोग देख रहे हैं साइंस की स्पेशल सीरीज 79 और इम्पोर्टेंट किसके लिए है? एनटीपीसी मेंस के लिए, railwaygroupd के लिए, पीएचटी TGT के लिए, supertet और टेट के लिए, इवन जितने भी एग्जाम्स होते हैं जिसमें साइंस आती है, ये सीरीज सभी के लिए इम्पोर्टेंट है। आइए दोस्तों स्टार्ट करते हैं क्वेश्चन नंबर 501 से। निम्न में से कौन सा अलौह धातु नहीं है, अर्थात लौह है? क्वेश्चन यह है, तो ऑप्शन क्या है? Cobalt, B number nickel, C number aluminium, D number लोहा। इनमें में से कौन सा है जो अलौह नहीं है, अर्थात लौह है? तो डायरेक्ट दोस्तों हम लोगों को आंसर दिख रहा है कौन सा। पहले क्वेश्चन देखिए 501, करेक्ट आंसर हो जाएगा डी नंबर लौह। लौह क्या है? यह आयरन है और आयरन एक ऐसा एलिमेंट्स होता है, ऐसा एक तत्व होता है जो हमारे शरीर के लिए बहुत इंपॉर्टेंट होता है। बट प्राप्त कहाँ से होता है? यह हमें स्पेशली हरी सब्जियों से प्राप्त होता है। कहाँ से प्राप्त होता है? हरी सब्जियों से प्राप्त होता है और यह रक्त निर्माण में एक अहम भूमिका निभाता है। किसमें? रक्त निर्माण में एक अहम भूमिका निभाता है। कौन? लौह पोषक तत्व। और स्पेशली इसका स्रोत पूछा जाए तो क्या होती? पालक होती और चुकंदर। बात कर रहे हैं रक्त की, तो आप लोग समझ लें जो रक्त होता वह रेड क्यों होता? हीमोग्लोबिन की वजह से वह रेड होता, उसमें आरबीसी, डब्ल्यूबीसी और प्लाज्मा पाया जाता है। रक्त परिसंचरण, जिसको इंग्लिश में ब्लड सर्कुलेशन कहते हैं, इसकी खोज विलियम हार्वे ने की थी। अब आपके दिमाग में एक बात चल रही होगी कि ब्लड ग्रुप की खोज किसने की थी, अर्थात रक्त समूह की खोज किसने की थी? तो रक्त समूह की खोज की थी लैंडस्टीनर ने। किसने? लैंडस्टीनर ने रक्त समूह की खोज की थी, अर्थात ब्लड ग्रुप की खोज की थी। ब्लड ग्रुप चार होते, ए और बी, ए बी और ओ, चार हो गए ब्लड ग्रुप। अब क्वेश्चन देखेंगे 502, धातुएँ निम्नलिखित प्रक्रिया द्वारा गर्म होती। ए नंबर चालन, बी नंबर संवहन, सी नंबर विकिरण और डी नंबर विकिरण और संवहन। किसके द्वारा धातुएँ जो होती हैं वह गर्म होती हैं? इस क्वेश्चन का आंसर आपको देना है। देखिए धातुएँ जो होती हैं, फर्स्ट ऑफ ऑल आप समझिए जितने मेटल्स होते हैं लगभग सभी इलेक्ट्रिसिटी के गुड कंडक्टर होते हैं। क्या होते हैं? इलेक्ट्रिसिटी के गुड कंडक्टर होते हैं और हीट के भी बेस्ट कंडक्टर, अर्थात संचालन या चालन उनके अंदर होता है। धातुएँ चालन प्रक्रिया द्वारा गर्म होती हैं। किसके द्वारा? चालन प्रक्रिया के द्वारा। चालन को इंग्लिश में कंडक्शन कहते हैं। चालन समझे क्या होता है? माध्यम के प्रत्येक कण अपने अगले कण को ऊष्मा स्थानांतरित करते हैं। ठोस एवं पारा के ऊष्मा का संचालन इस विधि से होता है। अब आप समझें संवहन क्या होता है, जिसको इंग्लिश में कन्वेक्शन कहते हैं।
इस विधि में तरल के कण गर्म भाग से ऊष्मा को लेकर स्वयं हल्के ऊपर होकर, क्या हुआ, हल्के होकर ऊपर तथा ऊपर वाला ठंडा भाग नीचे आ जाता है। द्रव एवं गैस में संवहन विधि द्वारा होता है। अब हम देखेंगे विकिरण, जिसको रेडिएशन कहते हैं। इस विधि में ऊष्मा बिना माध्यम को गर्म किए प्रकाश की चाल से सीधी रेखा में संचारित होती है। सूर्य से पृथ्वी पर ऊष्मा का आना बादलों वाली रात स्वच्छ आकाश वाली रात की अपेक्षा गर्म होती है। तो 502 हम क्वेश्चन देख रहे थे। 502 का जो करेक्ट आंसर है my dear student वह हो जाएगा ए नंबर चालन। चालन को इंग्लिश में कंडक्शन कहते हैं। जितनी भी मेटल्स होती हैं सारी की सारी इलेक्ट्रिसिटी की गुड कंडक्टर होती हैं एंड हीट की, किसकी, हीट एंड इलेक्ट्रिसिटी की गुड कंडक्टर होते हैं और ऑल मेटल्स लगभग। अब क्वेश्चन है अपने पास 503, जंग जिसको इंग्लिश में रस्ट कहते हैं का उदाहरण क्या है? ए नंबर यौगिक का, बी नंबर मिश्रण का और सी नंबर मिश्र धातु का या डी नंबर तत्व का। जंग लगना स्पेशली आपने सुना होगा कि लोहे में जंग लग जाती है, तो होता किसका एग्जाम्पल, यौगिक का, मिश्रण का, मिश्र धातु का, तत्व का। जंग लगना एक यौगिक का एग्जाम्पल है। यौगिक वह शुद्ध पदार्थ है जो दो या दो से अधिक तत्वों के भार के विचार से एक निश्चित अनुपात में रासायनिक संयोग के फलस्वरूप बनता है। क्या है ये? एकदम प्योर प्रोडक्ट है जो दो या दो से अधिक तत्वों के भार के विचार से एक निश्चित अनुपात में रासायनिक संयोग के फलस्वरूप बनता है। क्या? यौगिक। और यौगिक का ही एग्जाम्पल है जंग। जंग को इंग्लिश में रस्ट कहा जाता है। तो 503 का जो करेक्ट आंसर हो जाएगा वह ए नंबर हो जाएगा यौगिक का। अब क्वेश्चन देखेंगे 504, वात्या भट्टी का प्रयोग होता है निम्नलिखित के लिए। ए नंबर अपचयन के लिए, बी नंबर पॉलीमरीकरण के लिए, सी नंबर संघनन के लिए और डी नंबर ऑक्सीकरण के लिए। किसके लिए उपयोग होता है? देखिए वात्या भट्टी का जो प्रयोग है वह अपचयन अर्थात रिडक्शन के लिए होता है। किसके लिए? रिडक्शन के लिए उपयोग किया जाता है। किसका? वात्या भट्टी का उपयोग दोस्तों किया जाता है। तो हम क्वेश्चन देख रहे हैं 504 और इसका अगर करेक्ट आंसर आप देखना चाहें तो ऑप्शन ए इसका करेक्ट आंसर है। अब क्वेश्चन देखेंगे 505, जब एक लोहे के कील में जंग लग जाती है तो लौह ऑक्साइड का निर्माण खाली स्थान होता है। ए नंबर भार में कमी के साथ, बी नंबर भार में बिना किसी परिवर्तन के, सी नंबर रंग में बिना परिवर्तन के और डी नंबर भार में बढ़ोतरी के साथ। क्या उसमें परिवर्तन होता अगर लोहे की कील में जंग लग जाए?
देखिए, जब एक लोहे की किल में जंग लग जाती है तो लो ऑक्साइड के निर्माण भार में बढ़ोतरी के साथ होता है। एक आप लॉजिकली बात सोचें, कोई भी मेटल्स, मेटल्स स्पेशली लोहा होना चाहिए, ठीक है, क्या होना चाहिए, लोहा होना चाहिए, आयरन हो, उसमें अगर जंग लग जाती है तो ऑटोमेटिक हमें पता चल जाता है कि इसका वजन बढ़ गया है, साइज भी थोड़ा सा ग्रो करता और वेट गेन भी हो जाता है। तो 505 का अगर हम लोग करेक्ट आंसर देखना चाहें तो डी नंबर इसका करेक्ट आंसर दोस्तों हो जाएगा। हम लोग क्वेश्चन देखेंगे 506, इलेक्ट्रोप्लेट होने वाली सदैव खाली स्थान बनाई जाती और जो धातु उस पर चढ़ती है या चढ़नी है वह सदैव खाली स्थान बनाई जाती। ए नंबर देखिए कैथोड एनोड से, बी नंबर एनोड कैथोड से, सी नंबर कैथोड कैथोड से और डी नंबर एनोड एनोड से। तो किससे बनाई जाती है? तो आपको दोस्तों हम बता दें, इलेक्ट्रोप्लेट होने वाली सदैव कैथोड बनाई जाती है। तो क्या हो जाएगी, कैथोड बनाई जाती है और जो धातु उस पर चढ़ती है वह सदैव एनोड होती है। तो 506 का अगर हम करेक्ट आंसर देखना चाहें तो my dear students वह हो जाएगा ए नंबर। इलेक्ट्रोप्लेट होने वाली सदैव क्या होती है, कैथोड बनाई जाती है। क्या कैथोड बनाई जाती है, यहाँ पर कैथोड आएगा। और जो धातु उस पर चढ़ती है वह सदैव किसकी होती है, वह एनोड की होगी, एनोड यहाँ पर आ जाएगा। तो क्वेश्चन नंबर, इस क्वेश्चन के जो करेक्ट आंसर है इस क्वेश्चन का वह ए नंबर हो जाए, कैथोड और एनोड। अब क्वेश्चन देखेंगे 507, कोरंडम का प्रयोग निम्नलिखित रूप में किया जाता है। ए नंबर उर्वरक, B number paint, C number औषधि, इनमें से कोई नहीं। तो जो कोरंडम का प्रयोग है निम्नलिखित में किसमें किया जाता है, आप सोचें और आंसर देने की कोशिश करें। तो हम आपको बता देते हैं कि जो कोरंडम है एल्युमिनियम का एस्क होता है। क्या होता है दोस्तों, कोरंडम जो है वह एल्युमिनियम का एस्क होता है। इसका formula L two O three होता है। क्या होता है, A L two O three इसका फार्मूला होता है। कोरंडम, कोरंडम एल्यूमिनियम का यह एक एस्क है। और 507 का करेक्ट आंसर अगर आप देखना चाहें तो प्रिय दोस्तों यह हो जाएगा डी नंबर, इनमें से कोई नहीं। ना तो ये उर्वरक है, ना ही पेंट है, ना ही औषधि है। यह एक एल्युमिनियम का एस्क है जिसका formula A L two O three होता है। अब क्वेश्चन देखेंगे 508, पारा निम्न में से किससे आसानी से प्राप्त किया जाता है? ए नंबर मर्क्यूरिक ऑक्साइड से, बी नंबर सिनेबार से, और बी नंबर था क्या सिनेबार, और डी सी है आपका कैलामल, और डी है मैक्यूर ऑक्साइड। किससे प्राप्त किया जाता है? तो दोस्तों आप लोग सोचिए, आपको हम 5 सेकंड का टाइम देते हैं। देखिए जो मर्क्यूरिक ऑक्साइड है, सिनेबार है, कैलामल में पारा सिनेबार से आसानी से प्राप्त किया जाता है। तो 508 का जो करेक्ट आंसर है डियर स्टूडेंट वह हो जाएगा क्या, वह हो जाएगा बी नंबर सिनेबार। क्या हो जाएगा, सिनेबार।
अब क्वेश्चन देखेंगे 509, एल्युमिनियम कास्टिक सोडा में किसके कारण या किस रचना के कारण विलय होता है? किसके कारण विलय होता है? एल्युमिनियम कास्टिक सोडा में किसके कारण विलय होता है? तो देखिए ऑप्शन चार हैं। फर्स्ट ए देखिए, एल्युमिनियम कास्टिक अल्कली में नहीं घुलता, बी सोडियम मेटा एल्यूमिनेट के कारण, सी एल्युमिनियम ऑक्साइड के कारण, डी एल्युमिनियम हाइड्रोक्साइड के कारण। तो डियर स्टूडेंट, इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा B number, sodium meta aluminate के कारण यह कहाँ घुल जाता है एल्युमिनियम कास्टिक सोडा में। अब देखें क्वेश्चन नंबर 510, फ्यूज का तार बना होता है ए नंबर तांबा और लोहा, बी तांबा और सीसा का, सी सीसा और टिन का। फ्यूज का तार किसका बना होता है? आप लोग क्वेश्चन देख पा रहे होंगे, जो फ्यूज का तार होता है वह सीसा और टीन का बना होता है। किसका बना होता है? सीसा और टिन का बना होता है। फ्यूज का तार गलनांक निम्न एवं प्रतिरोध उच्च होता है। देखिए फ्यूज के तार की विशेषता होती है जो इसका गलनांक होता है वह निम्न होता है। जब भी हाई वोल्टेज होता है या एकदम हीट बढ़ती है तो यह तार क्या होता है, ब्रेक कर जाता है, जिससे फ्यूज उड़ जाता है। और प्रतिरोध जो होता है वह हाई होता है। प्रतिरोध क्षमता कैसी होती है इसकी, उच्च होती है। और फ्यूज का तार बनता है किससे? सीसा और टिन से बनता है। तो इसका जो आप लोग करेक्ट आंसर देख पा रहे होंगे 510 का, वह सी नंबर हो जाएगा, सीसा और टिन। अब हम लोग क्वेश्चन देखेंगे 511, अत्यधिक आघातवर्त जिसको मैलेबल कहते हैं धातु कौन सा है? A number platinum, B number चांदी और सी नंबर लोहा, डी नंबर सोना। बताएँगे आप लोग कौन सा? तो सबसे आघातवर्ध मैलेबल जो है वह होता है सोना, जिसको इंग्लिश में गोल्ड कहते हैं, और इसके आभूषण बनाए जाते हैं, लोग इनका उपयोग करते हैं। बट जो शुद्ध सोना होता है वह 24 कैरेट का होता है, अर्थात 24 कैरेट का होता है। बट जो आप लोग आभूषण प्रयोग करते हैं, उपयोग में लाते हैं, वह जो होता है वह 22 कैरेट्स का होता है। ऐसा क्यों? अगर 24 कैरेट के सोने से आभूषण बनाए जाएँगे तो एक निश्चित आकृति में नहीं रह पाएँगे, ऑटोमेटिक वह मुड़ जाएँगे। इसलिए 22 कैरेट्स क्या होता है? गोल्ड होता है। इसके अलावा जो 2 कैरेट्स होता है, 2% इम्प्योरिटीज मिलाई जाती है ताकि वह स्ट्रांग हो सके और जिस आकृति में आप ढालना चाहें उस आकृति में उसको ढालकर अपने दैनिक जीवन में इस आभूषण बनाकर इसका उपयोग कर सकें। तो 511 का जो करेक्ट आंसर है वह दोस्तों है डी नंबर सोना। अब क्वेश्चन देखेंगे 512, निम्नलिखित में से किस धातु का तार सरलता से खींचा जा सकता है? A number tin, B number तांबा, सी नंबर लेड और डी नंबर जस्ता। किससे यह खोजा जाता है, अर्थात किससे खींचा जाता है, सॉरी। तो हम इसको देखेंगे, चारों ऑप्शन आपके समक्ष दिए गए हैं। तो देखिए, तांबा धातु का तार सरलता से खींचा जा सकता है। तांबा से क्या होता है, इलेक्ट्रिसिटी के वायर बनाए जाते हैं, आराम से इसको खींचकर हम लोग लंबे लंबे तार बनाते हैं। मोटर भरने में भी तांबे का तार का ही उपयोग किया जाता है। 512 का जो करेक्ट आंसर है माय डियर स्टूडेंट्स, वह हो जाएगा बी नंबर तांबा, अर्थात इंग्लिश में इसको कॉपर कहते हैं। क्या कहते हैं? कॉपर कहते हैं। अब क्वेश्चन देखेंगे 513, अधिकतम तन्यता वाला पदार्थ कौन सा? A number aluminium, B number मृदु इस्पात, सी नंबर तांबा और डी नंबर जस्ता। इन चारों को आप ध्यान से देखें, सबसे ज़्यादा तार किसके बनाए जाते हैं, मोटर भरने में पतले पतले तारों का किसका उपयोग किया जाता है? तो दोस्तों इसमें उपयोग किया जाता है तांबा का। किसका? तांबा का। तो अधिकतम तन्यता वाला पदार्थ कौन सा है? वह है तांबा, जिसको इंग्लिश में कॉपर कहते हैं। क्या कहते हैं दोस्तों? कॉपर कहते हैं। क्वेश्चन देखेंगे 514, अमलगम में क्या रहता है? अमलगम में क्या रहता है? ऑप्शन ए देखें M G, B N A, C H G और डी सी यू. क्या रहता है अमलगम में? देखिए अमलगम में एच जी रहता है। एच जी जो फार्मूला है वह पारा का है। पारा को इंग्लिश में मरकरी कहते हैं। ये लिक्विड फॉर्म में पाया जाता है। क्या है? लिक्विड फॉर्म में पाया जाता है। पारा का निष्-, जो निष्कर्षण अर्थात निकाला जाता वह सिनेबार से, सिनेबार अयस्क से निकाला जाता। सिनेबार अयस्क जो है उसका फार्मूला एच जी एस होता। क्या होता है? एच जी एस होता। पारा का उपयोग थर्मामीटर, बैरोमीटर आदि यंत्रों में सिंदूर के निर्माण में, मरकरी वाष्प लैंप बनाने में। देखिए पारे का उपयोग देखो थर्मामीटर, बैरोमीटर आदि यंत्रों में तो करते हैं, इसके अलावा सिंदूर के निर्माण में मरकरी वाष्प लैंप बनाने में भी इसका उपयोग किया जाता है और इंग्लिश में इसको मरकरी कहते हैं। क्या कहते हैं? मरकरी कहते हैं। तो दोस्तों 514 का करेक्ट आंसर हो जाएगा एच जी अर्थात सी नंबर। अब क्वेश्चन देखेंगे 515, किस तरह की वेल्डिंग प्रक्रिया में इलेक्ट्रोड, इलेक्ट्रोड का व्यय होता है? A number gas, B number thermite, C number arc, D number T I G. किसका होता है? तो दोस्तों इसमें होता है आर्क का, अर्थात जो क्वेश्चन है 515 इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा सी नंबर आर्क। क्वेश्चन देखेंगे 514, बेसेमर प्रक्रम से बनाया जाता है। A number tin, B number ammonia, C number इस्पात, डी नंबर हाइड्रोजन। किससे बनाया जाता है? बेसेमर। तो दोस्तों आपको हम बता दें इस्पात से, किससे? इस्पात से बेसेमर बनाया जाता है। 516 का जो करेक्ट आंसर हो जाएगा वह सी नंबर हो जाएगा इस्पात।
क्वेश्चन देखेंगे 517, थर्मिक वेल्डिंग है एक प्रकार का, क्या है? ए नंबर प्रतिरोध, B number gas welding, C number fusion welding, D number arc. क्या है? तो दोस्तों आपको हम बता दें इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा सी नंबर फ्यूजन वेल्डिंग। क्या है? फ्यूजन वेल्डिंग है। 517 का करेक्ट आंसर हो जाएगा C number fusion welding. Question देखेंगे 518, देखिए 518 क्वेश्चन क्या है, ध्यान से देखें आप लोग। निम्नलिखित में से किसे स्ट्रेटजिक धातु कहते हैं? A number silicon, B number germanium, C number titanium और डी नंबर यूरेनियम। देखिए जो टाइटेनियम धातु को ही स्ट्रेटजिक धातु कहते हैं और यूरेनियम की आशा धातु, मेटल ऑफ होप भी कहा जाता है। इसका उपयोग किसमें होता है? परमाणु भट्टी, जिसको एटॉमिक रिएक्टर कहते हैं, में ईंधन के, के रूप में होता है। किसका? यूरेनियम का उपयोग किया जाता है। तो 518 का दोस्तों जो करेक्ट आंसर हो जाएगा वह हो जाएगा क्या दोस्तों? D number uranium. Uranium क्या है? यूरेनियम को स्ट्रेटेजिक धातु तो कहते हैं, इसे आशा धातु भी कहते हैं, इंग्लिश में मेटल ऑफ होप भी कहते हैं। उपयोग की बात करें तो परमाणु भट्टी के में जो होता है, परमाणु भट्टी होती है, उसमें ईंधन के रूप में इसका उपयोग किया जाता है। किसका? यूरेनियम का। अब क्वेश्चन देखेंगे हम लोग 519, निम्नलिखित में से कौन सा तत्व स्वतंत्र अवस्था में पाया जाता है? A number iodine, B number magnesium, C number sulphur, D number phosphorus. ये किसमें स्वतंत्र रूप में पाया जाता है? देखिए जो सल्फर है वह स्वतंत्र अवस्था में पाया जाता है। क्या सल्फर स्वतंत्र अवस्था में पाया जाता है? सल्फर का उपयोग ब्यूटी पार्लरों, पार्लर जो होते हैं, बालों को विशिष्ट आकार में सेट करने के लिए किया जाता है। जो आपने हेयर स्टाइल विभिन्न प्रकार की महिलाओं की देखी हुई, फीमेल्स की जो डिफरेंट टाइप्स की अट्रैक्टिव हेयर स्टाइल मेंटेन करती हैं, वह किसकी वजह से करती है? वह सल्फर के उपयोग की वजह से किया जाता है। जितने भी ब्यूटी पार्लर्स होते हैं उनमें इस सल्फर का उपयोग किया जाता है हेयर स्टाइल सेट करने में। सल्फर फफूंदी नाशी के रूप में प्रयुक्त होता है। और सल्फर का दूसरा उपयोग क्या है? फफूंदी नाशी, जिसको इंग्लिश में फंजाई या फंगीसाइड भी कहते हैं, इसमें भी इसका उपयोग दोस्तों किया जाता है। तो इतनी चीज़ें आप लोग समझ पा रहे होंगे। 519 का जो करेक्ट आंसर हो जाएगा वह हो जाएगा सी नंबर सल्फर। क्वेश्चन देखेंगे 520, 80% से अधिक वेल्डिंग क्षमता होती है। ए नंबर ऑक्सी एसिटिलीन वेल्डिंग की, बी नंबर आर्क वेल्डिंग की, सी नंबर बीजिंग की, डी नंबर उपयुक्त में कोई नहीं। तो किसमें होती है? तो इसका तो दोस्तों करेक्ट आंसर हो जाएगा वह हो जाएगा बी नंबर आर्क वेल्डिंग की। 80% से अधिक वेल्डिंग क्षमता किसमें होती है? आर्क वेल्डिंग की ही होती है। करेक्ट आंसर 520 का हो जाएगा बी नंबर।
अब हम क्वेश्चन देखेंगे 521, लोहे का शुद्धतम रूप क्या है? A number steel, B number पिटवा लोहा, सी नंबर ढलवा लोहा और डी नंबर स्टेनलेस स्टील। तो लोहे का जो शुद्धतम रूप होता है, प्योर आयरन होता है, वह पिटवा लोहा होता है, जिसको क्या बोलते हैं दोस्तों? पिटवा लोहा ही कहते हैं। इसमें कार्बन की मात्रा कितनी होती है? 0.12 से 0.25 तक होती है। कितनी होती है? 0.12 से 0.25 प्रतिशत इसमें कार्बन की मात्रा होती है। तो जो 521 क्वेश्चन है, इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा बी नंबर पिटवा लोहा। अब हम लोग क्वेश्चन देखेंगे 522, निम्नलिखित धातुओं पर विचार करें। किस पर? A number platinum, B number स्वर्ग और डी नंबर ताम्र। और स्वर्ग नहीं, इस जगह दोस्तों स्वर्ण है, ध्यान रखिएगा। ए नंबर प्लेटिनम है, दो नंबर स्वर्ण है, तीन नंबर ताम्र है और चार नंबर सीसा है। इनके घनत्वों का सही आरोही क्रम कौन सा? आरोही मतलब होता छोटे से बड़े की ओर जाना, इंग्लिश में इसको असेंडिंग ऑर्डर कहते हैं। और अवरोही क्या होता? बड़े से छोटी की ओर जाना, अर्थात इंग्लिश में इसको डिसेंडिंग ऑर्डर भी कहते हैं। तो इसका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? इसका दोस्तों जो करेक्ट आंसर हो जाएगा वह हो जाएगा ए नंबर। 522 का क्या हो जाएगा? हो जाएगा ए नंबर, पहले तीन आएगा अर्थात ताम्र, फिर आएगा चार नंबर सीसा, फिर दो नंबर स्वर्ण और फिर लास्ट में आएगा प्लेटिनम। तो क्या है, ये हो गया आपका आरोही क्रम बढ़ते हुए क्रम में। क्या है, इनका घनत्व कैसा है? ये छोटे से बड़े की ओर इस तरीके से है और इसका करेक्ट आंसर। अब क्वेश्चन देखेंगे 523। 523 क्या दिया गया? निम्नलिखित में से पॉलीमर है। A number vinyl chloride, B number urea, C number starch, D number styrene. ठीक है, देखिए स्टार्च कार्बोहाइड्रेट का पॉलीमर है। क्या है जो स्टार्च है वह किसका? स्टार्च जो है कार्बोहाइड्रेट का पॉलीमर है और विनाइल क्लोराइड के बहुल के कारण से पॉलीविनोला पॉलीविनिल क्लोराइड अर्थात जिसको पीवीसी कहते हैं यह प्राप्त होता है। इसका उपयोग पाइप बनाने में, विद्युत तार के कवर बनाने में, जूता के सोल बनाने में उपयोग किया जाता है। किसका किया जाता है? पीवीसी का उपयोग किया जाता है। पीवीसी का जो फुल फॉर्म होता है पॉलीविनिल क्लोराइड होता है। तो 523 का जो करेक्ट आंसर निकल कर आ रहा है वह आ रहा है सी नंबर स्टार्च। क्या निकल कर आ रहा है? सी नंबर स्टार्च निकल कर। क्वेश्चन देखेंगे 524, मानव द्वारा निर्मित प्रथम संश्लिष्ट रेशा जिसको सिंथेटिक फाइबर कहते हैं वह क्या है? A number nylon, B number rayon, C number terrycot, D number polyester. तो बात हो रही प्रथम कौन सा है। देखिए तो आपको हम बता दें, मानव द्वारा निर्मित प्रथम जो संश्लिष्ट रेशा है जिसको इंग्लिश में सिंथेटिक फाइबर्स कहते हैं वह नाइलॉन है। इसका निर्माण एडिपिक अम्ल एवं हेक्सामिथिलीन डाई एमीन से होता है। किससे होता है? एडिपिक अम्ल एवं हेक्सामिथिलीन डाई एमीन से होता है। उपयोग क्या होता है? वस्त्र बनाने में, टायर बनाने में, रस्सी एवं पैराशूट बनाने में इसका उपयोग होता है नायलॉन का। अब बात करें रेयान की, तो रेयान का निर्माण जो होता है सेलुलोज से होता है, अर्थात पेड़ पौधे से होता है। सेलुलोज में सोडियम हाइड्रोक्साइड एवं कार्बन डाइऑक्साइड, कार्बन डाइसल्फाइड तथा dilute H two S O four के मिलाने पर रेयान रेशा प्राप्त होता है। इसका उपयोग वस्त्र बनाने में होता है। ईस्टर के बहुलकीकरण से पॉलीस्टर का निर्माण होता है, वस्त्र बनाने में भी इसका उपयोग होता है। तो अपने 524 का जो करेक्ट आंसर हो जाएगा my dear student, वह हो जाएगा ए नंबर नायलॉन। क्या हो जाएगा? नायलॉन इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। अब हम लोग क्वेश्चन देखेंगे क्या, 525। देखिए 525 में क्या है, हीरा क्या है, अर्थात हीरा डायमंड। ए नंबर शुद्ध कार्बन का क्रिस्टली, बी नंबर समुद्री पत्थर के नीचे कठोर बोलित, या सी नंबर प्राकृतिक क्रिस्टली, डी नंबर प्राचीन स्तनधारी के अवशेष युक्त। तो आप लोग इस क्वेश्चन को देख पा रहे हो, क्वेश्चन नंबर 25 है। क्या है क्वेश्चन नंबर 25 है? हीरा क्या है? हीरा होता है शुद्ध कार्बन का क्रिस्टली। क्या होता है? क्रिस्टली होता है शुद्ध कार्बन का। देखिए रंगहीन हीरा का उपयोग आभूषण बनाने में होता है। काला हीरा को बोट कहते हैं, इसका उपयोग कांच शीशा काटने में होता है। आपसे पूछा है कांच शीशा काटने में किस हीरे का उपयोग किया जाता है? ब्लैक डायमंड्स का उपयोग किया जाता है, इसको बोट कहते हैं। और जो कलरलेस होता है उससे स्पेशली क्या है, ज्वेलरी वगैरह अर्थात आभूषण बनाए जाते हैं। दोस्तों ये सीरीज यहीं पर कंप्लीट होती, उम्मीद है ये सीरीज आपको पसंद आई होगी। इसी तरीके की ज़बरदस्त सीरीज आपको कंटिन्यू मिलती रहेंगी। ये सीरीज टोटली NCERT based है। अब आप बात आती है आपको करना क्या है, इस सीरीज को अधिक से अधिक लाइक करना, शेयर करना और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना। दोस्तों जय हिंद, जय भारत।